बच्चों, अब हम बिके हुए माल के लागत की गणना का फॉर्मेट देखेंगे। ये हमारे पास बिके हुए माल के लागत की गणना का फॉर्मेट है। इसमें सबसे पहले हम प्रारंभिक स्कंद लिखेंगे और प्रारंभिक स्कंद में हम क्रय को जोड़ेंगे। उसके बाद हम इसमें से क्रय वापसी को माइनस करेंगे। क्रय वापसी माइनस करने के बाद हम सारे प्रत्यक्ष व्यय को इस अमाउंट पे जोड़ देंगे और उसके बाद हमारे पास जो अमाउंट रिसीव होगी उस अमाउंट से हम क्लोजिंग स्टॉक को माइनस करेंगे और फिर जो हमारे पास जो अमाउंट आएगी वो हमारे बिके हुए माल की लागत है। आइए हम इसे एक उदाहरण के माध्यम से और अच्छे से समझें।
निम्न सूचनाओं से बेचे गए माल की लागत तथा सकल लाभ ज्ञात कीजिए। प्रारंभिक स्कंद बीस हजार, विक्रय पाँच लाख, क्रय तीन लाख, आंतरिक गाड़ी भाड़ा आठ हजार, विक्रय वापसी दस हजार, मजदूरी बाईस हजार, क्रय वापसी पाँच हजार, अंतिम स्कंद तीस हजार। चलिए अब हम बेचे गए माल की लागत की गणना करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले प्रारंभिक स्कंद लिखेंगे जो कि बीस हजार का है। अब हम बीस हजार में क्रय प्लस करेंगे। क्रय है तीन लाख का। हमने दोनों अमाउंट को प्लस किया तो हमें तीन लाख बीस हजार की अमाउंट रिसीव हो रही है। अब इस तीन लाख बीस हजार की अमाउंट से हम पहले क्रय वापसी माइनस करेंगे जो कि पाँच हजार की है। अब हमारे पास बैलेंस आ रहा है तीन लाख पंद्रह हजार का। अब इस तीन लाख पंद्रह हजार में हम प्रत्यक्ष व्यय प्लस करेंगे जो कि भाड़ा आठ हजार का है और मजदूरी बाईस हजार की है। जब हमने तीन लाख पंद्रह हजार से भाड़ा और मजदूरी प्लस करेंगे उसके बाद हमारे पास तीन लाख पैंतालीस हजार की अमाउंट रिसीव हो रही है। अब इस अमाउंट से हम अंतिम स्कंद को माइनस कर देंगे जो कि तीस हजार की है। तब हमें तीन लाख पंद्रह हजार की अमाउंट रिसीव होगी। यही अमाउंट बेचे गए माल की लागत कहलाएगी। अब इसके आधार पर हम सकल लाभ की गणना करेंगे। सकल लाभ की गणना के लिए हम सबसे पहले विक्रय लिखेंगे जो कि पाँच लाख का है।
अब विक्रय से विक्रय वापसी को माइनस करेंगे, जो कि दस हज़ार की है। माइनस करने के बाद हमें चार लाख नब्बे हज़ार की अमाउंट रिसीव होगी। इस चार लाख नब्बे हज़ार की अमाउंट से हम बेचे गए माल की लागत तीन लाख पंद्रह हज़ार को माइनस कर देंगे। अब जो हमें अमाउंट रिसीव हो रही है, मतलब एक लाख पचहत्तर हज़ार, यही एक लाख पचहत्तर हज़ार सकल लाभ होगा।